माँ ने कहा था। शाम को अपने क्लिनिक को बंद करवाकर और कंपाउंडर को भेजकर डॉक्टर तरुण सड़क पर पैदल चल पड़ा। उसका घर यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं था, इसलिए आजकल वह पैदल ही चलना पसंद करता है। दस कदम चलकर एक दोराहा था। यहाँ से एक रास्ता घर की ओर जाता है और एक शहर से बाहर की ओर जाता है। इस दोराहे पर आकर अक्सर वह ठिठक जाता है। इधर जाए या उधर जाए, कई बार तो घर जाने का मन ही नहीं होता। आज फिर वह ठिठक गया। मन अजीब सा हो आया। घर जाकर वह क्या करेगा? नहीं नहीं, वो पत्नी से नाराज नहीं है, बस जिंदगी के मशीनीकरण से नाराज है और जैसे खुद से ही नाराज है। पत्नी सुनीति और बच्चों के साथ वह जीना चाहता है, मगर महानगरीय जीवन शैली में मरते खटते ये रूटीन बन गया है कि काम और बस काम। एक दूसरे के संग बैठने बतियाने के बहुत कम अवसर रह गए हैं। बच्चे बेचारे पब्लिक स्कूल की जानमारू पढ़ाई में लगे रहते हैं, या तो ट्यूशन में या फिर खेल में। पत्नी दफ्तर से लौटकर अपने घर के जरूरी कामों में या अपने मन को बहलाने वाले कामों में लगी रहती है। अब से लेकर रात को सोने तक यही चलेगा और सुबह उठने से क्लिनिक जाने तक वही रूटीन। उठो, तैयार हो, बच्चों को तैयार करके स्कूल भेजो, फिर बाय बाय टाटा और सब अलग अलग। तरुण के पांव खुद ब खुद दूसरे रास्ते पर चल पड़े, यानी शहर से बाहर की ओर। दिमाग में विचार चल रहे थे, जाने क्यों जी रहे हैं हम लोग, अपने लिए या बच्चों के लिए या किसी के लिए भी नहीं, बस काम ही काम के लिए जी रहे हैं, क्योंकि इसी से हमारा महानगरीय जीवन का रूटीन चलता है। एक मारुति कार फर्रा से उसके बराबर से गुजर गई। एक पल को उसका ध्यान भंग हुआ, मगर फिर वह लौट आया विचारों की दुनिया में। उसे याद आता है अतीत। माँ कहा करती थी, बेटा अपनों के बीच आदमी भूखा रहकर भी खुश रह लेता है, मगर बेगानी जगह उसे खुशी नहीं मिलती। वह सांस भर उठा। माँ ठीक ही कहा करती है, उसकी बातों में गहरा दर्शन है। माँ अधिक पढ़ी लिखी नहीं है, मगर उसके अनुभव, उसके निष्कर्ष बिल्कुल सटीक निकलते हैं। मगर तब उसे तरुण को माँ की बात जंचती न थी। माँ के साथ साथ बाबूजी भी चाहते थे कि गांव वाली डॉक्टरी की उनकी वह छोटी सी दुकान तरुण संभाले, उसी को और अच्छे से बढ़ा ले। मगर वह चाहता था कि आरएमपी करके डॉक्टर बने, अपने बाबूजी के तरीके से डॉक्टरी न करे। अच्छा सा डॉक्टरी का कोर्स करके अलग शहर में अपना क्लिनिक खोले। इस पर माँ ने बीच का रास्ता सुझाया था। माँ ने कहा था, तरुण तू पास के कस्बे में डॉक्टरी की दुकान खोल ले और स्कूटर से शाम को अपने घर लौट आया करना। इतना भरा पूरा घर है, चाचा ताऊ के परिवार और उनका मिला जुला कुटुंब, हंसी खुशी ऐसे जिंदगी कटेगी कि पता भी नहीं चलेगा। मगर वह ही नहीं माना था। गांव से दूर जाकर वह शहर में रहा, वहीं पड़ा और वहीं शहर में रहकर डॉक्टरी की दुकान खोली तो घर छोड़कर अकेले ही रहना पड़ा। धीरे धीरे घर के लोग पराये होने लगे और उसे शहर के जीवन की आदत पड़ गई। चलते चलते वह रुक गया। उसने सोचा, ऐसे बेकार सड़क पर वह क्यों चलता जाए। देखा तो सामने एक रेस्टोरेंट नजर आ गया। वह उसी में घुस गया। घर तो पास ही था, मगर आज समय काटने का मन था। मूड बदलेगा। एक टेबल पर बैठकर एक दही की लस्सी का गिलास लाने को कहा।
थोड़ी ही देर में लस्सी का गिलास उसके सामने आ गया। गिलास उठाकर वह धीरे धीरे लस्सी पीने लगा। अभी कुछ दिनों पहले व्हाट्सएप पर मां ने मैसेज दिया था, तुम्हारे बाबूजी की अब उम्र हो गई है, ज्यादा देर दुकान पर नहीं बैठ पाते हैं। एक तरह से दुकान अब बंद पड़ी है। तरुण ने सोचा था ऐसे में अब घर खर्च के लिए दिक्कत होने लगी होगी। सुनीति से सलाह करके उसने हर महीने गांव में पैसे भेजने शुरू कर दिए, मगर मां चाहती है कि वह बाबूजी की दुकान चलाए, साथ ही रहकर उनकी देखभाल करे या किसी बच्चे को उनके पास छोड़ दे। भला यह संभव है? बच्चों और सुनीति का गांव में निर्वाह होगा, सुनीति की नौकरी, बच्चों की पढ़ाई, फिर इन सब के महानगरीय स्वभाव कैसे होगा एडजस्टमेंट? वह सोचता है इसमें किसकी गलती है, सुनीति की, बच्चों की या इन लोगों के स्वभाव की? नहीं, तरुण सोचता है कि इसमें उसकी अपनी ही गलती है। उसने खुद ने ही ऐसे निर्णय लिए कि जीवन ने ऐसी शक्ल ग्रहण की। उसी ने जिद की थी कि वह अपनी पसंद की लड़की से शादी करेगा और अपनी पसंद की लड़की उसे मिली सुनीति। सुनीति का हाथ पकड़कर जीवन अपने धर्रे पर चलता हुआ उसे यहाँ तक ले आया है कि आज वह अपनी मनमर्जी का जीवन जीते हुए भी स्वयं को अजनबी समझने लगा है। अब वह इस भागम भाग की जिंदगी से कहीं दूर भाग जाना चाहता है। माँ ने तो उसके लिए एक गांव की लड़की देखी थी। वह पढ़ी लिखी भी थी, माँ को बहुत पसंद थी, सुंदर, गृह कार्य में भी निपुण थी और जैसी बहू माँ उसके लिए चाहती थी बिल्कुल वैसी ही। माँ ने कहा था, तरुण ये सारा घर संभाल लेगी, तू उसके साथ बहुत खुश रहेगा। मगर उसने ही तो अपनी माँ की बात ठुकरा दी थी। माँ की पसंद की हुई सुंदर व पढ़ी लिखी लड़की उसे न सुंदर लगी थी न अपने लायक। लस्सी पीकर खाली गिलास तरुण ने मेज पर रख दिया। अब वह सब सोचकर भी क्या फायदा। आज उसकी जिंदगी में सुनीति है। सुनीति के साथ उसके संबंध ठीक ही चल रहे हैं, मगर उसने माँ का फैसला तो ठुकराया, माँ का दिल तो दुखाया, उसने माँ के सपने तो तोड़े। आज माँ खुश नहीं है। उसने भी ऐसा कब सोचा था कि माँ को दुखी करेगा। उसने सोचा था कि वह अपने तरीकों से माँ को खुश कर देगा, बाबूजी को विश्राम देगा, बुढ़ापे में सहारा देगा, तरुण के कारण उनका सिर गर्व से ऊंचा होगा। इसीलिए अपने जीवन को इस सांचे में ढाला। मगर वह क्या जानता था कि वह जो जीवन अपना रहा है, जो घर बना रहा है, उसमें माँ के लिए जगह न होगी, बाबूजी के लिए आराम न होगा। ऐसे घर में माँ रहने को तैयार नहीं जहाँ उनके साथ बैठकर बतियाने वाला कोई न हो। सुनीति भी दफ्तर चली जाए, बच्चे स्कूल चले जाएं, ऐसे घर में आकर कौन रहे जहाँ घर के लोग न हों। महानगर में तो पड़ोसी भी अजनबी बने रहते हैं। अकेले घर में माँ और बाबूजी कैसे पूरा दिन काटेंगे? इसीलिए वे यहाँ आकर रहने को तैयार नहीं होते। सोचते सोचते उसे ख्याल हुआ कि बहुत देर हो गई है, अब घर चलना चाहिए। उसने सिर झटक कर विचारों को परे धकेला। काउंटर पर जाकर पेमेंट किया। रेस्टोरेंट से बाहर आया। घर पहुंचा तो सुनीति ने मुंह फुलाकर कहा, कहाँ रहे आज?
आज इतनी देर कैसे हुई? वह तिलमिला उठा, ये सवाल मत पूछो मुझसे, जाओ अपना काम करो। मैं उकता गया हूँ इस जिंदगी से, जहाँ आदमी के पास अपने लिए दस मिनट भी न हो। तो इतना उखड़ क्यों रहे हो? यही तो जीवन है, ऐसे ही जीवन चलता है, इसमें हर्ज क्या है? आदमी जितना बिजी रहे उतना अच्छा है। सुनीति ने कहा। वह फट पड़ा, ये जीवन चल रहा है, ऐसे लगता है जैसे ठहर गए हैं सब लोग। एक रस जीवन, बेरंग जीवन, मशीन की तरह धुआंधार चलता हुआ मगर फिर भी ठहरा हुआ जीवन। सुनीति ठठाकर हंस पड़ी, मशीन जैसा भागता हुआ भी कहते हो, ठहरा हुआ भी कहते हो, बहुत फ्रस्ट्रेटेड लग रहे हो आज, या तुम्हारी तबीयत खराब है डॉक्टर साहब? सुनीति ने पास आकर उसका माथा छुआ। दोनों बच्चे पास आकर खड़े हो गए थे, चुपचाप अपने पापा का मुंह देख रहे थे। तरुण ने सुनीति का हाथ हटा दिया, भावुक होकर बोला, मैं आज बहुत दुखी हूँ, मुझे मेरी माँ की याद आ रही है। सुनीति ने मजाक का मूड बना लिया, माँ की बहुत याद आ रही है। छोटे बच्चों की तरह shut up, just shut up, वह गरजा। बच्चे सहम गए। ये देख उसने स्वयं को संयत करने की कोशिश की, मैं दो दिन क्लिनिक नहीं जाऊंगा, बस कल को गांव जाऊंगा, तुम भी चलो। सुनीति एकटक उसका मुंह ही देखती रह गई। फिर वहां से चलकर अंदर कमरे में पहुंच गई। दो मिनट बाद लौटी तो उसके हाथ में एक पत्र था। वह समझ गया कि जरूर यह पत्र माँ का ही है। माँ अब भी पत्र ही लिखना ज्यादा पसंद करती है। ऐसे तो फोन का भी प्रयोग कर लेती है मगर फोन रखती नहीं है। कभी घर में किसी के फोन से छोटी मोटी बात कर भी लेती है, मगर एकाध बात करके चुप हो जाती है और कहने लगती है, बस हो गई बात, अब मुझे इस फोन पर कोई बात करना सूझती ही नहीं है। क्या बात करूं, जरूरी होगा तो पत्र लिखूंगी। ऐसी है माँ, फोन कॉल और व्हाट्सएप का बहुत कम प्रयोग करती है। तो लो आ गया माँ का पत्र। वह मन ही मन हंस भी पड़ा। वह पत्र सुनीति ने तरुण को देकर कहा, गांव से मांझी का पत्र आया है। हमारा भी गांव चलने का मन है, मगर परसों से बच्चों के मंथली टेस्ट शुरू हो रहे हैं। अभी तो तुम हो आओ, हम बाद में चलेंगे, तुम्हारे पास तो कभी वक्त न होगा। तरुण ने क्षुब्ध होकर कहा। कुछ और भी कहना चाहता था मगर स्वयं को रोक लिया। सुनीति के हाथ से पत्र लेकर पढ़ने लगा, प्रिय बेटा तरुण, खुश रहो, बहू व बच्चों को प्यार। यहाँ सब ठीक से हैं। तुम्हारे बाबूजी भी अब अच्छे हो गए हैं, दुकान पर बैठने लगे हैं। वे कहते हैं कि तुम पैसे क्यों भेजते हो, यहाँ क्या जरूरत है, खर्चा ही कितना है हमारा। तुम्हारे दोनों भाई कमा रहे हैं, अपने अपने घर चला रहे हैं। हमारे खर्च के लिए दुकान से कुछ न कुछ कमाई हो जाती है।
मगर तरुण, सच तो यह है कि तेरे बाबूजी के बस का दुकान पर बैठना नहीं रह गया है। फिर यह बात भी है कि ऐसे तो खर्चे के लिए पैसा वे नहीं लेंगे। तू उनका स्वभाव शुरू से जानता है न। अब उनके बारे में और क्या लिखूं। इधर गांव में कई डॉक्टर हो गए हैं। लोगों का कहना है कि एक भी ध्यान का डॉक्टर नहीं है। तूने तो फिर भी डॉक्टरी की पढ़ाई कर रखी है, इसीलिए शहर में डॉक्टरी कर पाता है। मगर गांव में आज भी एक अच्छे डॉक्टर की बहुत ज़रूरत है और तू खुद समझदार है। इधर तेरे जाने के बाद सारा घर तितर बितर हो गया है बेटा। तरुण पत्र पूरा नहीं पढ़ सका, बहुत भावुक हो गया। इतना भावुक कि उसे मां के हाथ के लिखे पत्र में मां की सूरत झांकती दिखाई देने लगी थी। पत्र मोड़कर उसने जेब में रख लिया। माँ व बाबूजी के बारे में सोचते सोचते वह यूं ही चहलकदमी करने लगा। एक विचार हौले हौले उसके मस्तिष्क में उतरने लगा। वह अब गांव में जाकर ही रहेगा, वही बड़ा सा क्लिनिक खोलेगा और शहर से ज्यादा संख्या में रोगियों के इलाज करेगा, पैसा भी कमाएगा और लोगों की सेवा भी करेगा। एक बार फिर अपनी माँ के साथ जिएगा। बच्चों को भी दादा दादी का प्यार मिलेगा। वह अपनी माँ से चिपक कर प्यार करेगा, उससे छोटी छोटी बातों पर लड़ेगा, उससे रूठेगा, माँ रूठेगी तो उसे मनाएगा। ऐसे ही सोचते सोचते वह भावनाओं में डूबता चला गया। सहसा उसे माँ के आंचल की वह भीनी भीनी खुशबू आने लगी, जिसे वह बचपन से लेकर बड़ा होने तक बरसों महसूस करता रहा था। वह अगले दिन अकेले ही गांव चले जाने की बात सोचकर अपने बिस्तर में सोने चला गया। तरुण अगले दिन सुबह ही स्कूटर उठाकर गांव के लिए चल दिया। वह ये तय करके चला था कि शाम तक वापस लौट आएगा। स्कूटर पर सवार वह मुख्य सड़क से उतरकर अंदर गांव की ओर जाने वाली पतली डामर की टूटी फूटी सड़क पर उतर गया। उसका गांव रोड से सात से आठ किलोमीटर अंदर जाकर था। उसके गांव से पहले दो गांव और भी पड़ते थे। इस मार्ग पर एक डेढ़ किलोमीटर चलने के बाद उसे गांव की मिट्टी की सुगंध आने लगी। रास्ते में तालाब, खेत, कुएं, ट्यूबवेल, फलों के बाग बगीचे, ईख और मक्का की खड़ी फसलें, खेतों में कई जगह का भगोआ बिजू का यानी स्कैरक्रो भी दिखाई दिए। रास्ते में गांव गुजरते तो जगह जगह थपे हुए गीले उपले, कहीं उपलों के बिटोड़े खड़े मिले, कहीं भूसे के बंधे हुए बूंगे नजर आते थे। तरुण की स्मृति ने उसके कानों में मस्त कर देने वाला प्रकृति का संगीत भर दिया। उसकी अपनी कल्पना में ही उसके कानों में बांसुरी की मीठी तान बज उठी। झरनों की कल कल, मिट्टी में खेलते छोटे छोटे भुतल बच्चों की किलकारियां और महिलाओं के लोकगीत गाते स्वर उसके कानों में झरने लगे। इधर वह कल्पना में प्रकृति का संगीत सुन रहा था, उधर रोड खड़ खड़ करते ऑटो, स्कूटर, कार, बुग्गियां आदि भी टूटी सड़क पर अपना खटरागी संगीत भी बजाते हुए चल रहे थे। मगर इस समय वह अपनी धुन में था तो ये कर्कश संगीत उसके कानों को छू ही नहीं रहा था। एक घंटे में ही वह गांव में अपने घर पहुंच गया। जाते ही उसने मां के पांव छुए। मां ने प्यार से अपने आगोश में भर लिया और पूछा, अरे अकेला आया है, बहू और बच्चों को क्यों नहीं लाया रे तू? माँ, वो मैं। तरुण कुछ बोलता कि माँ ही बोल उठी, समझ गई, बहू नौकरी से छुट्टी नहीं ले पाए और बच्चों के स्कूल वगैरह वगैरह। तरुण तू बैठ। ये कहकर माँ आंगन से हटकर उस दीवार की ओर चली गई जहां से अपने कुटुंब के कई घर शुरू होते थे। माँ ने वहीं खड़े खड़े सबको आवाज लगा दी, आओ रे आओ, शहर से तरुण आया है, जल्दी आओ। तरुण अभी सुनीति और बच्चों को न ला पाने का कोई बहाना सोच ही रहा था कि उसके चाचा और ताऊ के परिवार से आए भाई बहनों व भाभियों ने उसे घेर लिया। माँ समझदार थी, बहू व बच्चों को न लाने वाली बात उसने तरुण से नहीं पूछी। वह तो ऐसे ही खुश थी। सब कुटुंब परिवार के लोगों में भी खुशी छा गई थी। ऐसे ही बतियाते और खाते पीते कब शाम हो गई, तरुण को पता ही न चला। शाम को वह गांव में घूमने निकला। बाबूजी से उनकी दुकान पर जाकर मिला। फिर यार दोस्तों में बैठते उठते रात हो गई तो उसने गांव में ही रात्रि विश्राम किया, जबकि वह ये सोचकर आया था कि रात में ही शहर लौट आएगा।